indore में मेट्रो ट्रायल रन को लेकर मुख्यमंत्री ने जहां 2023 के सितंबर में काम पूर्ण होने के आदेश दिए हैं, तो वहीं कांग्रेस के प्रदेश सचिव राकेश यादव ने प्रेस वार्ता कर समय पर ट्रायल पर मंत्री भूपेंद्र सिंह को एक लाख रुपए का इनाम देने की घोषणा की है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल और indore में मेट्रो प्रोजेक्ट का काम चल रहा है। वहीं indore में वर्ष 2023 के सितंबर माह में मेट्रो के ट्रायल रन की बात कही जा रही है। ऐसे में मेट्रो के ट्रायल रन को लेकर अब समय बीतने के साथ सवाल खड़े हो रहे हैं, जहां मध्य प्रदेश कांग्रेस के पूर्व सचिव राकेश सिंह यादव ने रिगल तिराहा स्थित एक निजी होटल में प्रेस वार्ता कर भाजपा सरकार पर सवाल खड़े किए हैं। राकेश सिंह यादव ने कहा कि उन्होंने मेट्रो ट्रेन का indore में निरीक्षण किया और कुछ विशेषज्ञों से बात भी की है। उन्होंने इस दौरान पाया कि सितंबर 2023 तो क्या आने वाले कई सालों तक मेट्रो ट्रैक का ट्रायल रन नहीं हो सकता है। यह दावा करते हुए राकेश यादव ने कहा कि यदि सितंबर 2023 में मेट्रो का ट्रायल रन नियम अनुसार यदि पूर्ण हो जाता है तो वह कैबिनेट मंत्री भूपेंद्र सिंह को एक लाख रुपए का इनाम देंगे। राकेश सिंह यादव ने इस प्रेस वार्ता के दौरान खिलौने का मेट्रो मॉडल बताया और कहा कि भाजपा सरकार सस्ती लोकप्रियता के लिए जनता के सामने झूठी घोषणाएं और वादे कर रही है। शहर के नेहरू पार्क में बच्चों के लिए ट्रेन चलाने का काम हो रहा है। वह जनता को उसी ट्रेन में घुमाकर मेट्रो दिखाना चाहते हैं।
ये मेट्रो ट्रेन को लेकर जो बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं वो बोगस और फर्जी हैं। अभी की स्थिति में मेट्रो ट्रेन का काम मात्र पूरे ट्रैक पे 24 प्रतिशत हुआ है, जो प्रायोरिटी ट्रैक है उस पर बयालीस प्रतिशत हुआ है। दावा किया जा रहा है कि सितंबर में मेट्रो ट्रेन का ट्रायल रन हो जाएगा। इस वर्ष तो छोड़िए, अगले वर्ष सितंबर 2024 तक भी ट्रायल रन होने की संभावना नहीं है। विशेषज्ञों के साथ पूरे ट्रैक का दौरा करा है। अभी हालात ये है कि ना तो कोई मेट्रो स्टेशन बने, ना कोई उसकी ग्रिड बनी है, ना कोई परिस्थिति ऐसी है कि सितंबर में ट्रायल रन हो जाए। मंत्री द्वारा जो झूठ बोला जा रहा है उस पर हमने एक लाख रुपए का इनाम घोषित करा है कि अगर मंत्री भूपेंद्र सिंह सितंबर में ट्रायल रन करा देंगे तो उनको एक लाख रुपए का इनाम और नागरिक सम्मान दिया जाएगा। और ऐसा नहीं होता तो उनको अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि कमलनाथ सरकार ही थी जिसने मेट्रो का सपना देखा था और मेट्रो का काम तेजी से शुरू करा था। शिवराज सरकार ने ना तो मेट्रो का बजट indore को दिया है, ना ही उतने पैसे सैंक्शन करें कि मेट्रो तीव्र गति से स्थापित हो सके और वो स्टार्ट हो सके। तो ऐसी परिस्थिति में चुनाव जो सामने है उसको देखते हुए झूठ बोला जा रहा है indore की जनता से कि मेट्रो का ट्रायल रन सितंबर में होगा, यह अगले वर्ष तक भी नहीं हो सकता।